बहुत सारी मैला हैं जब मैं ये बताती हूं कि प्रसफ पीरा को कैसे पहचानना चाहिए उस वक्त कई मैला हैं ये पूछती हैं मेरे से कि प्रसफ पीरा को लाने के लिए क्या करें तो कुछ ऐसे टिप्स जो मैं आज आप लोग को देने वाली हूं जो कि मेरे खुद के परसनल एक्सपिरियेंस से हैं जब मैं अपने डिलीवरी का वेट कर रही थी और लेबर पे लाने के लिए मैंने कुछ घडेलू नुस्थे ट्राइ किया थे जो भी मैं उसके बताने वाली हूँ वो 100% मेरे खुद के हैं मेरे परसनल एक्सपिरियेंस से हैं तो मुझे कई लोगों ने जो कि मेरे घर वाले हैं मुझे ये बोला था कि खजूर जो है खास कर आठवे और नौवे महिने में जरूर से जरूर खाना चाहिए खास कर नौवे म में फायदा मिला यह फायदा मिला कि मुझे अपनी डियू डेट पार नहीं करने पड़ी यानि कि मेरे डियू डेट थी वह चौबिस तारिक तो चौबिस तारिक के बाद मेरे डिलिवरी नहीं कई उससे एक विक पहले ही नौर्मल डिलिवरी हो गई और बहुत कम समय में मे में प्रदण बड़ पंय कर सकती है अभी इसलरे नौब बने सब्सक्राइब ये मेरी म मंस के भीन हों कि नोatte क्रस्क्राइब इससे बच्चे की ड्रॉपिंग जो होती है बहुत जल्दी होती है तो जो मसल्स है वो फ्लेक्सिबल होते हैं तो मैं रोज सुबा और साम दस से पंद्रा मिनिट तक तो जरूर वॉक किया करती थी वॉक ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि लंबे लंबे कदम होने चाहिए बिल्क और नौवे महीने में आपको खास कर तहलना चाहिए तीसरा जो एक्सरसाइस था मैं किया करती थी वो था बटरफ्लाइ एक्सरसाइज इससे मेरे जो कमर के पास के मसल्स हैं वो स्ट्रेच होने लगे थे वो रिलेक्स होने लगे थे इससे भी बेबी ड्रॉपिंग होती है और साथ ही नौर्मल डिलीवरी के लिए काफी फाइदेमंद होता है अगर जो आहां के मसल्स हैं रिलैक्स होंगे स्ट्रेचबल होंगे तो आपको जाधा देर तक लेबर पेन में नहीं रहना पड़ेगा और बेबी की ड्रॉपिंग इसली होगी बच्चे दानी का मुझ ख किया है मैंने सिर्फ एक वीख ही घी दूद पिया है वह भी बहुत कम मात्रा में एक कब दूद में लगबग आधा चमच घी का सेवन में किया करती थी लेकिन देसी घाय का घी होना चाहिए घी काफी अच्छा होना चाहिए कोई भी जैसे डालड़ा वगेड़ा घी हो गया या रिफाइंड वगेड़ा मिलावट हो गया घी में वह गी नहीं बिल्कुल सुद देसी घाय का घी होना चाहिए कि आपके अंदर से मल त्याग करने में कब्श को दूर करने में काफी ज्यादा बेनिफीशियल हो कब्श की प्रॉब्लम नहीं होने चाहिए इसलिए घी द यह पर्सनल एक्सपिरियंस आप चाहो तो फॉलो कर सकते हो यह काफी ज्यादा फायदेमंद होगा आप लोगों के लिए कोई क्वेश्चन हो तो कॉमेंट बॉक्स में मुझे लिखे जाते जाते इस वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब और कॉमेंट करते जाते जा